Chirag Paswan जो कहते हैं कि बिहार फर्स्ट और बिहारी फर्स्ट, तो मैं चिराग पासवान के आपके चैनल के माध्यम से डंके की चोट पे चैलेंज करते हुए बोलता हूं कि भाई चिराग पासवान, अगर आपने कोई ऐसा मॉडल पेश किया हो तो बिहार के तेरह करोड़ आवाम के सामने आप लाइए। नरेंद्र मोदी ने कहा, भाइयों बहनों, इस युवा नेता को चुनोगे तो jamui कोइटो और जापान बन जाएगा। jamui फर्स्ट और jamui की जनता फर्स्ट होती, jamui आगे होता सभी संसदीय क्षेत्र से। लोग आते रशिया से, जापान से, अमेरिका से, यूएसए से, समझे स्विट्जरलैंड से, सब लोग आते चिराग पासवान के संसदीय क्षेत्र का विकास कार्यों को देखने। वो रामविलास पासवान जी के चेहरा पे और नरेंद्र दामोदर मोदी साहब के जुमला पे वो एमपी बन गए दो बार।
हम्म।
भाइयों बहनों, प्रति वर्ष दो करोड़ रोजगार मिलेगा। भाइयों बहनों, हर एक के गरीब के खाते में पंद्रह पंद्रह लाख रुपया। तो बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट खाली बतियाने से नहीं चलता है, ये परिवार फर्स्ट और चिराग फर्स्ट है ये, समझे साहब, वो संसदीय क्षेत्र की जनता फर्स्ट।
हम्म। नमस्कार, मेरा नाम है विशाल। लोकसभा चुनाव की तैयारी शुरू हो गई है। ऐसे में हम भी लोकसभा घूम रहे हैं। पहला लोकसभा हमने घुमा jamui, जो कि चिराग पासवान का संसदीय क्षेत्र पड़ता है। वहां के लोगों से हमने बात किया है, वहां के लोगों का राय लिया है, कितना उन्होंने विकास किया है jamui लोकसभा क्षेत्र में, जनता ने बता दिया है। क्या इस बार फिर से चिराग पासवान चुनाव लड़ते हैं तो उनको वोट देंगे या नहीं देंगे, तमाम विषयों पर हमने बात किया। ऐसे में देखिए हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं युवा बिहार सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष इंजीनियर राजकुमार पासवान, जो कि चिराग पासवान के परिवार के खिलाफ दो बार लोकसभा चुनाव लड़ चुके हैं। इंजीनियर राजकुमार जी, ये बताइए कि जिस तरीके से आप लगातार चिराग पासवान को लेकर के हो, उनके परिवार को लेकर के हो, उनकी राजनीति को लेकर के हो, आप बयान देते रहे हैं, चिराग पासवान क्या लगता है फिर से jamui से लोकसभा चुनाव लड़ेंगे क्या?
देखिए, जहां तक चिराग भाई की बात है तो चिराग पासवान जी के कार्यों को, योजनाओं को, उनके कार्य करने की शैली का मैं विरोध करता हूं।
हम्म।
वो व्यक्तिगत मेरा कुछ नहीं है उनका, उनके पिताजी भी हमारे आदरणीय सम्मानीय रहे। जहां तक jamui का सवाल है विशाल जी, तो जब jamui संसदीय क्षेत्र है वो रामविलास पासवान जी के चेहरा पे और नरेंद्र दामोदर मोदी साहब के जुमला पे वो एमपी बन गए दो बार।
हम्म। हम्म।
नीतीश कुमार जी के आशीर्वाद से आशीर्वाद से सांसद बन गए, क्षमा चाहेंगे मंत्री नहीं, आ, ये सांसद बन गए।
हम्म।
और सांसद बनने के बाद वहां के जो 22 लाख जनता है, उन जनता के जो सपना था कि एक युवा नेता आया है, एक बड़े चेहरे वाले आए हैं, नरेंद्र मोदी ने कहा भाइयों बहनों इस युवा नेता को चुनोगे तो jamui क्योटो और जापान बन जाएगा। लेकिन वो क्योटो और जापान नहीं बना, वो क्या बन के रह गया? सबसे पिछड़ा jamui संसदीय क्षेत्र, संसदीय क्षेत्र, और वहां का सबसे ज्यादा लेबर पलायन करते हैं लोग कर्नाटका, तमिलनाडु और मुंबई, महाराष्ट्र, असम में जाके मार खाने वाला क्षेत्र चिराग के नेतृत्व में बन चुका है। चिराग पासवान जो कहते हैं कि बिहार फर्स्ट और बिहारी फर्स्ट, तो मैं चिराग पासवान के आपके चैनल के माध्यम से डंके की चोट पे चैलेंज करते हुए बोलता हूं कि भाई चिराग पासवान, अगर आपने कोई ऐसा मॉडल पेश किया हो तो बिहार के तेरह करोड़ आवाम के सामने आप लाइए और कहिए कि मैं ये मॉडल बिहार को देना चाहता हूं। तो बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट खाली बतियाने से नहीं चलता है, ये परिवार फर्स्ट और चिराग फर्स्ट है ये, समझे साहब?
हम्म
वो संसदीय क्षेत्र की जनता फर्स्ट नहीं है। क्या होता? jamui फर्स्ट और jamui की जनता फर्स्ट होती, jamui आगे होता सभी संसदीय क्षेत्र से।
हम्म
लोग आते रसिया से, जापान से, अमेरिका से, यूएसए से, समझे, स्विट्जरलैंड से, सब लोग आते चिराग पासवान के संसदीय क्षेत्र का विकास कार्यों को देखने, तब न मूल्यांकन होता कि नीतीश कुमार जी से बेहतर कार्य करने वाला ये सांसद है, युवा चेहरा है।
राज राजकुमार जी, एक मेडिकल कॉलेज तो उन्होंने दिया है दस सालों में, शिलान्यास हुआ है अभी।
तो साहब उन्होंने दिया है, मैं भी जाके देखा हूं, एक ईंट लगा है, वो कौन कब तैयार होंगे? जब दस साल में तैयार नहीं हुआ तो कब होंगे? वही हाल है, समझे साहब कि भाइयों बहनों प्रति वर्ष दो करोड़ रोजगार मिलेगा। भाइयों बहनों हर एक के गरीब के खाते में पंद्रह पंद्रह लाख रुपए आएंगे।
ये तो मोदी जी के स्टाइल में बोल रहे हैं आप।
तो चिराग भाई भी ऐसे करते हैं। आप लोग जानते हैं नीतीश कुमार जी को हटाना है कि नहीं हटाना है, तो वो भी बोलते हैं।
हम्म
तो इसलिए जमीन पे जो दिखता है उसी की पूजा होती है। राजकुमार पासवान समाज से ठगी नहीं करता है, बिहार के अवाम से ठगी नहीं करता है, हाजीपुर की जनता बाईस लाख जनता से ठगी नहीं करता है। हमने अगर पटना मेट्रो रेल का कार्य शुरू हुआ तो मैंने कहा कि बिहार के माननीय मुख्यमंत्री जी, पटना मेट्रो रेल पटना में ही क्यों, पटना मेट्रो रेल को हाजीपुर से जोड़ा जाए।
हम्म।
और हमारी बात को संज्ञान में नोटिस में लिया गया है। आज न कल पटना मेट्रो रेल हाजीपुर जाएगी। और बड़े हाजीपुर लोगों के लिए खुशखबरी बता देता हूं, हमारी लगातार अभियान के कारण, युवा बिहार सेना पार्टी के अभियान के कारण हाजीपुर मेट्रो सिटी होने जा रही है।
हम्म।
तो मेट्रो सिटी होगी तो क्या मेट्रो नहीं आएगी?
हम्म।
आएगी ना आएगी। तो इसलिए हमने, मैं ना एमपी ना एमएलए रे भाई, ना मंत्री, ना मेरे घर के कोई पिताजी बड़ा मंत्री रहे, ना चांदी के चम्मच लेके पैदा हुए चिराग भाई, फिर भी इतना काम कर सकते हैं। तो आपके 10 साल के एक सांसद को प्रतिवर्ष 5 करोड़ रुपया मिलता है, तो 10 साल में 50 करोड़, 50 करोड़ का एगो बहुजनों के लिए लाइब्रेरी भी बनाए हैं।
हम्म। हम्म।
आप गए थे jamui सर्वे के लिए, लोगों का पब्लिक ओपिनियन ले लें, बताया कोई?
जी। हम्म। हम्म। कोई नहीं बताया।
तो फिर तो आपको बता दूं, वहां की जनता बेसब्री से 2024 का इंतजार कर रही है और चिराग जी की पहली हार हो चुकी है। वहां के संसदीय क्षेत्र छोड़ने का मतलब है कि वो हार मान चुके हैं कि हम jamui से नहीं लड़ेंगे, इसी डर से भाग रहे हैं।
मुख्य।